Hello everyone and I welcome you all to BYJU'S Exam Prep. This is a mentor Akash Randev और इस छोटे लेकिन बहुत इंपैक्टफुल सेशन में मैं बात करने वाला हूं इंडिया की बहुत सारी मिसाइल आर्सेनल के बारे में। कौन-कौन से missiles हैं, क्या उनकी स्पेसिफिकेशंस हैं, किस तरह के क्वेश्चन जो एग्जाम में आते हैं वो आप कैसे हैंडल कर सकते हैं, वो हम लोग यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। So watch this session till the end. Before I even start this session, इससे पहले कि हम लोग बात करें अलग-अलग missiles के बारे में, चाहे वो अग्नि है, आकाश है, त्रिशूल है, नाग है या फिर और बहुत सारी missiles हैं, सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि भाई बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल का डिफरेंस क्या होता है। I know ये एक ऐसी कंफ्यूजिंग चीज है जो आपको टाइम टू टाइम परेशान करती रहती है, but you don't have to worry. I will be using a lot of videos to make you explain this particular thing, to make you understand this particular thing. Make sure इस सेशन को शेयर आप जरूर कर दें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ, और अगर आपको यूजफुल लगता है तो इसको लाइक और कमेंट जरूर करके बताइएगा कि ये सेशन कैसा लगा। यहां पे एक पाथ है, आपको दिख रहे होंगे, इनफैक्ट दो पाथ है। एक है जहां पे लिखा है बैलिस्टिक मिसाइल, एक है जहां पे लिखा है ये क्रूज मिसाइल का है। Now whenever I talk about a cruise missile, अगर आप यहां वीडियो देख पाए तो क्रूज मिसाइल क्या है? एक तरह की क्रूज मिसाइल एक गाइडेड मिसाइल है जो कि आप कोई भी जमीन पे कोई चीज है, कोई नेवल ऑब्जेक्ट है, कोई शिप है, उसको आप टारगेट कर सकते हो। जब ये मिसाइल लॉन्च होती है तो ये most of the time atmosphere के अंदर ही फ्लाई करेगी, ये कोई बहुत ज्यादा ऊपर नहीं जाएगी, ये जैसे प्लेन उड़ता है उस तरह से उड़कर जाएगी ऑलमोस्ट कांस्टेंट स्पीड पे और अपने टारगेट को हिट करेगी। That is what we call a cruise missile. For example BrahMos, जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो एक बहुत फेमस क्रूज मिसाइल है। क्रूज मिसाइल को आप चाहे तो शिप से लॉन्च कर दो, चाहे आप इस तरह से लैंड से लॉन्च कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वीडियो में। तो ये कैसे उड़ रही है, जैसे एक प्लेन उड़ता है वैसे उड़ रही है। So the best part is कि आप कहां से भी वो लॉन्च कर रहे हो, डजंट मैटर, वो अपना पाथ उस तरह का ही रखने वाली है जैसे कि मैंने आपको बताया। वहीं दूसरी ओर जैसे अग्नि की हम लोग बात करते हैं, अग्नि क्या है? एक बहुत famous ballistic missile. Ballistic missile जो कि जैसे एक मिसाइल लॉन्च होती है उस तरह से लॉन्च होगी। Have a look in this video, ये मैं अग्नि का आपको एक लॉन्च दिखा रहा हूं। तो ये लॉन्च होगी, ये एटमॉस्फेयर में बहुत ऊपर जाएगी और उसके बाद ये दोबारा से री एंट्री करेगी। तो आपको याद रखना है, जैसे कि एक फायर होती है बुलेट बंदूक से ऊपर की तरफ, उस तरह से यहां पे इसको लॉन्च किया जाता है। So you can have a look, यहां पे ये लॉन्च हुई, बहुत हाइट पे गई, उसके बाद ये री एंट्री करके अपने ऑब्जेक्ट को हिट करेगी। तो वहीं पे अगर क्रूज मिसाइल होती तो वो यहां पर आती, इस तरह से हिट करती। तो फर्क सिर्फ इतना है कि इनका पाथ बिल्कुल अलग है, and this is something you got to understand. So I hope आपको बैलिस्टिक मिसाइल और क्रूज मिसाइल में एक बेसिक अंतर जरूर समझ आ गया होगा इन वीडियोस के माध्यम से। मैं फिर से आपको दिखाना चाहता हूं, यहां पे ये अग्नि मिसाइल है जो कि एक बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं।
एनीवेज, नाउ एक और डिस्टिंक्शन है जो काफी सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं। जैसे कई बार हम लोग बोलते हैं सैम। सैम क्या है? सैम है सरफेस टू एयर मिसाइल। जैसे ये मान लीजिए मिसाइल है, ये सरफेस पे है और ये एयर में कोई टारगेट को हिट करती है तो उसको हम बोलेंगे सैम। मान लीजिए एक मिसाइल है जो सरफेस से दोबारा कहां गई, सरफेस पे किसी चीज को हिट किया, उसको हम बोलेंगे surface to surface missile SSM। तो Missiles एसएसएम भी होती हैं, मिसाइल सैम भी होती हैं, यहां तक कि कई एस्ट्रा जैसी Missiles भी होती हैं कि वो एयर टू एयर ही हिट कर देंगी। तो अलग-अलग तरह के आपके जो भी, अ, टारगेट की आपकी विजुअलाइजेशन है, जो हिटिंग कैपेबिलिटी है, उसके हिसाब से यहाँ पे हम लोग ये सारी चीजें समझेंगे। इंडिया की अगर हम ब्रेक थ्रू की बात करें तो आई थिंक ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पे एक व्यक्ति है जिनको हम लोग मिसाइल मैन ऑफ इंडिया बोलते हैं। You surely can comment. In fact अगर आप कर सकें, मैं जानता हूं थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो इनका एक बहुत प्यारा सा कोई कोट जरूर कमेंट कर दीजिएगा जो आपका फेवरेट है। आई एम श्योर कोई ना कोई कोट आपने जरूर सुना होगा इनका। मैं नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि अगर मैं इनका नाम बताऊंगा इसका मतलब कि मैं ये सोच रहा हूं कि आपको नहीं पता, जो कि ऐसा नहीं है। सो मैं इनका नाम नहीं बता रहा, he is a missile man of India. इनको कोई कोट फटाफट से कमेंट कर देना आफ्टर दिस वीडियो। एनीवेज, तो हमने जो आईजीएमडीपी है, आईजीएमडीपी मतलब क्या? आईजीएमडीपी मतलब integrated guided missile development programme. तो 1979 के आसपास हमने इंसेप्शन में लाया और 1980s में ये प्रॉपरली लॉन्च हुआ। तो 1980s में हमने Missiles डेवलप करनी स्टार्ट की। मैं बताना चाहूंगा इस प्रोग्राम के तहत यानी कि आईजीएमडीपी के तहत 5 Missiles जो है वो तैयार की गई। पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, आकाश और नाग। वो बात अलग है कि त्रिशूल जो है वो डिसकंटिन्यू हो गई, लेकिन बाकी Missiles जो है उनको सक्सेसफुल माना जाता है। तो अब हम बाकी Missiles के बारे में बात करेंगे। इसमें कोई शक नहीं होगा कि Agni is the most important one of all. इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट तो अग्नि ही है, लेकिन हमें तो बाकी सबके बारे में भी बात करनी है। सबसे पहले मैं बात करता हूं पृथ्वी से। तो पृथ्वी क्या है? सरफेस टू सरफेस मिसाइल है, मतलब सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। यहां पे रशियन एस ए टू जो प्रोपल्शन उस समय बहुत फेमस था उसको यूज किया गया। लिक्विड और सॉलिड दोनों फ्यूल यूज होते हैं। Now what is important is कि पृथ्वी के अलग-अलग वेरिएंट्स हैं। वेरिएंट समझते हो, जैसे गाड़ी खरीदने जाते हो वेरिएंट्स होते हैं ना, वैसे इसके अलग-अलग वेरिएंट्स हैं। जैसे पृथ्वी 1 जो कि इंडियन आर्मी यूज करती है, वो टैक्टिकल मिसाइल है, बहुत ज्यादा लंबी रेंज की नहीं है, इट्स 150 किलोमीटर रेंज ओनली। देन पृथ्वी 2 जो कि इंडियन एयरफोर्स के लिए बना हुआ वेरिएंट है। And finally we have got Prithvi 3 जो कि नेवल वेरिएंट है। पृथ्वी 3 जिसको हम लोग धनुष के नाम से भी यहां पे बात करते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मिसाइल है, आप ध्यान रखिएगा। तो पृथ्वी 3 जो वेरिएंट है उसमें अच्छी चीज ये है कि रेंज तो ज्यादा है ही है, पेलोड की कैपेसिटी भी यहां पे ज्यादा बनाएगी, तो this is for Indian navy. तो नेवल वेरिएंट जो है पृथ्वी का, this is quite an important one, Prithvi 3 इसको हम लोग बोलते हैं।
हैविंग सेड दैट, अब एक चीज आप और यहां पे समझिएगा, ये धनुष तो चलिए आप यहां देख पा रहे हैं, we got to understand that Dhanush के अलावा we have got some ballistic missiles जो कि शॉर्ट रेंज मीडियम रेंज के कंसेप्ट में आती हैं। शौर्य है, प्रहार है, धनुष है जो हमने बात की। तो these are quite an important one जो कि आपको कई बार सुनने में आती है, एग्जाम में कई बार इसकी रेंज शायद पूछ सकता है, so you should be able to understand this point. Fine, now we talk about a very important one. यहां पे एक मिसाइल है जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, सैम बोलेंगे। Why SAM? SAM is surface to air missile, simple. तो जब हम सैम की बात करते हैं, it's very much synonymous with Akash missile in India. याद रखिएगा, साउंड ऑफ स्पीड से भी तेज उड़ने वाली आकाश मिसाइल की मैं यहां पे बात कर रहा हूं। कोई भी मिसाइल है, ड्रोन है, फाइटर जेट है, कुछ भी है, चाहे 18 किलोमीटर ऑल्टीट्यूड पे ही क्यों ना हो, इसकी क्षमता है उसको हिट करने की। पेलोड अच्छा खासा ये कैरी कर सकती है। और सबसे अच्छी बात क्या है, it can be launch from various platforms, अलग अलग प्लेटफॉर्म से इसको लॉन्च कर सकते हैं। तो ये इसको एक बहुत ही वर्सेटाइल मिसाइल बनाता है। हालांकि ऐसा नहीं है कि हमारे पास और कोई इस तरह की मिसाइल नहीं थी। मैं आपको बताना चाहता हूं कि सैम तो त्रिशूल भी थी, लेकिन 2008 में इसको शट डाउन कर दिया गया। आकाश मिसाइल के ऊपर ज्यादा आर एन डी की गई, इसकी रिसर्च एंड डेवलपमेंट इतनी नहीं की गई। तो ये आपको थोड़ा सा एक आइडिया होना चाहिए। Now we talk about the other one, जैसे पृथ्वी हो गया, त्रिशूल हो गया। अब हम बात करते हैं बेटे नाग की। नाग, नाग नाम आते ही आपको पता चलना चाहिए it is basically anti tank missile. क्या है ये? एंटी टैंक मिसाइल है। सबसे अच्छी बात क्या है, इसके भी अलग अलग वेरिएंट्स हैं जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। टैंक के ऊपर चाहे ईआरए हो, एक्सप्लोजिव रिएक्टिव आर्मर, तब भी ये केपेबल है उसको हिट करने की और उसको डिस्ट्रॉय करने की। ये missiles बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कभी भी बैटलफील्ड की हम लोग बात करते हैं, we got to understand that these are the kind of the missiles जो हमें बहुत ज्यादा एज देती हैं। इस तरह का ईआरए होता है तो इसको भी वो ब्रीच करने के लायक है। जब मैं वेरिएंट्स की बात करता हूं नाग के, it has got various variants, चाहे प्रोस्पीना है, हेलिना है, हेलिना सैंट है, एमपीए टीजीएम है। मैं एमपीए टीजीएम से जानबूझ के स्टार्ट करना चाहूंगा, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट वन। जब भी आप वॉरफेयर में जाते हो, ये क्या है, man portable anti tank guided missile. आप इसको बेसिकली खुद कैरी करेंगे, इन्फेंट्री खुद कैरी कर रही है, और यहां पे ढाई किलोमीटर तक की बैटलफील्ड में टैंक को हिट कर पाएगी। वहीं दूसरी ओर we have got Helina, helicopter version है। जैसे ये हेलीकॉप्टर है हमारा, तो रुद्रा हेलीकॉप्टर जो एलसीएच है, लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स, उसके ऊपर से आप लॉन्च जब करेंगे इसकी रेंज बढ़ जाएगी, सात से दस किलोमीटर हो जाएगी।
वहीं पे प्रोस्पीना जो है उसकी अप टू 4 किलोमीटर रेंज रहेगी। And we have got Helina Sant as well which is upgrade version of Helina, जिसकी 20 किलोमीटर तक रेंज है। तो ऑलमोस्ट आप ये मान के चलिए कि 500 मीटर से 20 किलोमीटर तक की रेंज है अलग अलग वेरिएंट्स की, जो कि नाग है। एंटी टैंक मिसाइल है तो आप नहीं एक्सपेक्ट कर सकते कि 100-150 किलोमीटर की रेंज होगी इसकी। ये थोड़ा सा लॉजिक है यहाँ पे। एनीवेज, एक नामका क्या है, कई बार हम लोग बात करते हैं नामका की, that is Nag missile carrier, ये आपको पता होना जरूरी है। So you got to understand कि यहां से क्या कर रहे हैं हम लोग, बेसिकली नाग को लॉन्च करके चल रहे हैं। सो, हमने किन चीजों की अभी बात की, पृथ्वी की बात की, हमने त्रिशूल की बात की, आकाश की बात की, नाग की बात की। Now comes the very important one, Agni missile. ये तो पूरी एक सीरीज है। Agni missile is not just a missile, वो हमारा एक आन बान शान है, हमारी एक बहुत ज्यादा एक ना सिर्फ स्ट्रेटेजिक एडवांटेज है, इसके साथ एक बहुत बड़ा डेटरेंस क्रिएट करती है Agni missile. So we got Agni 1 2 3 4 5, तो उसकी हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले आप जानिएगा अग्नि 1 के बारे में। When you talk about the Agni 1 missile, you have to just understand one very basic aspect. वो क्या है कि यहां पे इसको इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल बोला गया है, तो बैलिस्टिक है, मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था। 2004 में इसका इंडक्शन हुआ एंड कहा जाता है it was a new era for Indian arm forces. जब इसको इंडियन आर्म फोर्सेस में इंडक्ट किया गया तो उसको एक नई सुबह बोला गया, एक नई एरा बोला गया इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए। न्यूक्लियर पेलोड तो कैरी कर ही सकती है। द बेस्ट पार्ट इज कि यहां पे 700 से 800 किलोमीटर तक ये ले जा पा रही थी, 100 किलो का जो भी कन्वेंशनल या फिर न्यूक्लियर पेलोड है। तो एक बहुत बढ़िया चीज ये थी कि ऑल कार्बन कॉम्पोजिट मटेरियल की वजह से जब ये एटमॉस्फेयर में वापस भी आती है, क्योंकि बैलिस्टिक मिसाइल ऐसे जाती है, तो यहां पे बहुत फ्रिक्शन मिलता है, उस फ्रिक्शन की वजह से बर्न आउट होने से बचती है ये। That's a very good thing. Now we talk about Agni 2। Agni 2 जो कि अग्नि 1 के बाद आई, इसमें अच्छी चीज ये थी कि range was extended, it was extended up to 2000 kilometres. इसके वजह से बहुत सारा southern part of the China, western central part of the China हमारी रेंज में था। मैं ये नहीं कहता कि हम लोग यहाँ पे अटैक करने की बात कर रहे हैं, नो नॉट एट ऑल, लेकिन मैं सिर्फ ये बोल रहा हूं कि हम लोग यहाँ पे सिर्फ समझ रहे हैं कि सामने वाली कंट्री को पता होना चाहिए कि we have got all these weapons, we are equipped with them. जब अग्नि 3 की बात आती है, it has even more extended range, that is 3000 to 5000 kilometres. 2011 में इसको इंडक्ट किया गया था and it's been almost 11 years. Agni 3 बहुत ही एक वर्सेटाइल मिसाइल है। इसके बहुत सारे जो लॉन्चेस हुए हैं, जो सक्सेसफुल टेस्ट लॉन्चेस हुए हैं, एंड 1500 किलो यानी कि 1.5 टन तक का वॉरलोड कन्वेंशनल या फिर न्यूक्लियर ये कैरी कर सकती है। ये इसकी सबसे बड़ी खास बात है। तो आप देख सकते हैं विद टाइम हमने क्या किया, अग्नि की रेंज और उसकी कैरिंग कैपेसिटी वॉरहेड्स की दोनों को एनहांस किया।
अब बात आती है अग्नि 4 की, तो अग्नि 4 क्या है? It has got the range up to 4000 kilometres, it can take warhead up to 1 ton और 2014 में इसको इंडक्ट किया गया है। लास्ट इनफैक्ट प्रॉपर जो इंडक्शन है वो इसी की की गई है, तो याद रखिएगा। क्लियर? 2014 में इट वाज बेसिकली इंडक्टेड। अब कई बार न्यूज में आती है अग्नि 5, तो अग्नि 5 की क्या स्टोरी है? देखने में तो बहुत बढ़िया मिसाइल है, but what exactly is the story? याद रखिएगा सबसे पहले तो कि यहां पे it is intercontinental ballistic missile, जिसको डीआरडीओ ने ऑफकोर्स डेवलप किया है। Now it can carry up to 1.5 ton of warhead. सबसे अच्छी बात है कि सारे एशिया के parts, all parts of Africa, all parts of Europe में ये जाने की कैपेसिटी रखती है। इंडक्शन बेसिकली प्रोसेस में ही है, ऑलमोस्ट डन ही है समझिए, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है। तो आप एक चीज याद रखिएगा कि हम लोग जब भी बात करते हैं अग्नि 5 की, तो आप यहां पर ये पॉइंट मान के चलिए। सो ये पूरा जो एरिया है अग्नि 5 क्या करता है, वो कवर कर सकता है। और जब मैं बात करूंगा अग्नि 6 की, जो कि ऑफकोर्स डेवलपमेंट फेज में है, तो अग्नि 6 तो पूरा ही वर्ल्ड ऑलमोस्ट यहां पर आप देख सकते हैं कवर कर सकेगी। So that won't be a big issue for that, ये हमें पता होना चाहिए। सो हमने अग्नि मिसाइल के बारे में भी यहां पे बात की। अब एक और बहुत इंपॉर्टेंट मिसाइल है जो अगेन काफी न्यूज में बनी रहती है, जिसके बारे में सुना सबने होगा, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेते हैं, एंड दैट इज ब्रह्मोस। ब्रह्मोस के बारे में let's have a look. BrahMos India और रशिया की जो फ्रेंडशिप है, कोलैबोरेशन है, उसको सिग्निफाई करती है। पहली बात तो ये है। अनदर थिंग इज कि this particular missile has got the range up to 290 kilometer and it is a supersonic missile, of course speed of sound से तेज है, और यहाँ पे ये बहुत ही प्रिसिशन के ऊपर ऑपरेट करती है। Its cruising altitude could be up to 15 kilometers, तो 15 किलोमीटर तक ये ऊपर जाके क्रूज करेंगे। ऑफ कोर्स यहाँ पे ये क्रूज मिसाइल है, ये बैलिस्टिक तो नहीं है, it is basically a cruise missile. तो आपको ये अंतर अब पता चल गया है कि बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल का क्या होता है। That's most important one. एक और मिसाइल मैं यहां पे ऐड करना चाहूंगा, दैट इज एस्ट्रा, जो कि एक इंपॉर्टेंट मिसाइल है जो कि एयरक्राफ्ट में कैरी की जाती है, and it is basically air to air missile. तो एयरक्राफ्ट से एयरक्राफ्ट को हिट किया जाएगा। This is how it is. Now आप कमेंट करके मुझे कोट तो बताएंगे उस ग्रेट इंसान के जिसकी मैंने आपको फोटो दिखाई थी, missile man of India. Do join my channel Telegram पे, इससे आपको काफी ज्यादा अपडेट्स मिलते हैं। एंड नॉट ओनली दैट, आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी है so make sure you share it as well with all your friends. Do hit the like button if possible and comment करके जरूर बताइए कि और कौन से सेशंस आपको यहां पे चाहिए। That's it for now. Thank you and जय हिंद एवरीवन।